यार mutual fund और इंडेक्स फंड में investment करने के लिए दो तरीके होते हैं। बहुत लोगों को invest करते टाइम में कंफ्यूजन रहता है कि कौन सा तरीका बेटर है। इस वीडियो में हम सारे सवालों का एक एक करके जवाब जानेंगे कि sip या LumpSum क्या होता है, ये काम कैसे करता है और कौन सा तरीका सही है आपके invest करने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका हमारे चैनल INVESTGOOD में। ऐसी वीडियोज मैं इस चैनल पर लाता रहता हूं, तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल कर लें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कॉमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। देखो, sip मतलब सिस्टमैटिक investment प्लान। यहाँ पर एक फिक्स इंटरवल में सिस्टमैटिक तरीके से एक फिक्स्ड डेट को एक फिक्स्ड अमाउंट को invest करते हैं। ये फिक्स्ड इंटरवल कुछ भी हो सकता है, वीकली, मंथली, क्वार्टरली या ईयरली। LumpSum यानी वन टाइम investment, यहाँ पर आप एक साथ LumpSum अमाउंट invest करते हो। आइए sip और LumpSum को एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए आपके पास एक लाख बीस हजार रुपए हैं और आप ये एक लाख बीस हजार को किसी भी mutual fund या इंडेक्स फंड में अगले दस सालों के लिए invest करना चाहते हो। अगर आप पूरे एक लाख बीस हजार रुपए को एक साथ अगले दस सालों के लिए invest करते हो तो इसे LumpSum कहते हैं। अगर आप इन्हीं एक लाख बीस हजार को अगले दस सालों तक हर महीने के हिसाब से एक हजार करके invest करते हो तो इसे sip कहते हैं। mutual fund और इंडेक्स फंड में invest करने के दोनों ही तरीके सही हैं। दोनों तरीकों से invest करने का कुछ फायदा और कुछ नुकसान भी है। वीडियो के अंत तक आपको पता चल जाएगा कि आपके लिए sip या LumpSum दोनों में से कौन सा तरीका invest करने के लिए सही है, इसीलिए वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों, अगर आप stock market investing में बिगिनर हो और अगर आप एक साथ LumpSum अमाउंट नहीं invest करना चाहते हो तो sip आपके लिए एक अच्छी शुरुआत हो सकती है, क्योंकि sip करना काफी आसान है और इसमें आप मिनिमम पाँच सौ रुपए से investing स्टार्ट कर सकते हो। sip में आपको बहुत ज्यादा मार्केट रिसर्च भी नहीं करना पड़ता। ये सेम बिल्कुल ईएमआई जैसी होती है। जैसे ईएमआई आपके पैसे हर महीने एक फिक्स्ड डेट को आपके अकाउंट से डिडक्ट हो जाते हैं, वैसे ही sip में आपके पैसे आपके तय किए गए समय में आपके अकाउंट से डिडक्ट होकर invest हो जाते हैं। इससे आपकी एक सेविंग और एक investing हैबिट भी डेवलप हो जाती है और लॉन्ग टर्म में आप एक अच्छा रिटर्न जनरेट कर पाते हो। और sip करना बहुत ही फ्लेक्सिबल होता है। आप कभी भी sip की डेट और अमाउंट को चेंज कर सकते हो और sip को कभी भी पॉज या कैंसिल किया जा सकता है। इसे कैंसिल करने में कोई भी पेनल्टी नहीं लगती। आइए जानते हैं कि sip काम कैसे करता है। जब हम कभी भी mutual fund या इंडेक्स फंड में पैसे invest करते हैं तो हमें particular unit of fund allot होते हैं, जिनकी वैल्यू को हम एनएवी यानी नेट एसेट वैल्यू बोलते हैं। एनएवी बेसिकली एक यूनिट ऑफ फंड की प्राइस है और एनएवी से हम पर्टिकुलर फंड की परफॉर्मेंस को ट्रैक कर सकते हैं। आइए एनएवी को एक एग्जांपल से समझते हैं। अगर आप हजार रुपए किसी भी mutual fund और इंडेक्स फंड में invest करते हो और आपको उस फंड के ट्वेंटी यूनिट्स अलॉट होते हैं तो इस एग्जाम्पल में एनएवी है पचास रुपए। जब आप sip करते हो तो एक फिक्स इंटरवल में आपके डिडक्ट हुए पैसे से यूनिट खरीदे जाते हैं। जब मार्केट में तेजी आती है तो आपके पैसे से कम यूनिट खरीदे जाएंगे और जब मार्केट में मंदी आती है आपके उसी पैसे से ज्यादा यूनिट खरीदे जाएंगे। इस तरह से आप sip के जरिए मार्केट के हाई और लोज को बीट कर पाते हो और एक अच्छे एवरेज प्राइस पर invest कर पाते हो। sip से आप एक फिक्स अमाउंट से हर महीने डिफरेंट एनएवी में invest कर पाते हो। अगर आप एक stock market एक्सपर्ट हो और आप मार्केट की सही जानकारी रखते हो तो आपको sip के कंपैरिजन से LumpSum investing में ज्यादा रिटर्न मिलता है। तब जब आप मार्केट डाउन है तब invest करते हो तो आपको ज्यादा रिटर्न देखने को मिलता है। ऐसा इसीलिए क्योंकि आप इसमें एक साथ सारा अमाउंट invest करते हो और आपके शुरू से invest किए गए पैसे पे रिटर्न मिलता है, जबकि sip में आपके पैसे अलग-अलग समय में invest होते हैं जिसे आपको रिटर्न मिलने में थोड़ा वक्त लगता है। दोस्तों, LumpSum में आप मिनिमम पाँच हज़ार रुपये से investing स्टार्ट कर सकते हो, लेकिन आप किसी भी मार्केट कंडीशन में invest नहीं कर सकते क्योंकि ये बहुत ही रिस्की होता है। अगर आप ओवर वैल्यूड मार्केट में invest करते हो तो आपको बहुत बड़ा लॉस हो सकता है, इसके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन वहीं आप अंडर वैल्यूड मार्केट में invest करते हो तो लॉन्ग टर्म में आपको अच्छा रिटर्न मिलता है। अगर आप एक नए इन्वेस्टर हो तो आपके लिए sip करना एक बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि sip में आपको मार्केट के अंडर वैल्यूड या ओवर वैल्यूड होने पे चिंता नहीं करना होता। sip पे डेडिकेटेड वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, अगर आपको sip के बारे में और जानना है तो जाके ज़रूर देखें। आशा करता हूं आपको समझ आ गया होगा कि आपको sip या LumpSum किस में invest करना चाहिए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल कर लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर जरूर करें। कमेंट करके अपने डाउट्स जरूर बताएं। धन्यवाद।